दोस्तों, अगर आप दुबले पतले हैं, खाया पिया नहीं लगता है, आप अपना वजन बढ़ाना चाह रहे हैं और आप सोच रहे हैं कोई mass gainer लेने के बारे में, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। जी हां, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि mass gainer खाने के क्या नुकसान आपको हो सकते हैं, mass gainer आपके शरीर पर क्या साइड इफेक्ट करेगा, mass gainer खाना भी चाहिए या नहीं खाना चाहिए, क्या करता है mass gainer. इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। ये वीडियो मैंने स्पेशल जो है रिक्वेस्ट आई है बहुत सारे हमारे बिगिनर्स भाई की, जो कि दुबले पतले हैं, वजन बढ़ाना चाह रहे हैं और जिन्होंने इधर उधर से कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ पढ़ लिया है या सुन लिया है कि mass gainer के नुकसान होते हैं, mass gainer खराब होता है। तो इस वीडियो में आपको क्लियर कर दूंगा कि mass gainer खराब होता है तो कैसे खराब होता है, क्या करेगा ये। दोस्तों, सबसे पहले आपको एक चीज हमेशा दिमाग में बिठा लेनी है, वो ये है कि आप चाहे mass gainer लें, चाहे वे प्रोटीन लें, चाहे क्रिएटिन लें, चाहे BCAA, चाहे कुछ भी लें आप सप्लीमेंट, आपको ओरिजिनल supplements लेने हैं, GST bill के साथ supplements लेने हैं और supplements villa से लेने हैं, क्योंकि आज पूरे इंडिया का विश्वास बन चुका है supplements villa. और supplements villa के इतने सारे आउटलेट्स हैं, आप कहीं भी जाकर विजिट कर सकते हैं और ओरिजिनल supplements ले सकते हैं। अब बात कर लेते हैं mass gainer. Mass gainer, आप इसके शब्द को देखें ना, mass gainer मतलब बोलते ही या सुनते ही ऐसा लगता है कि यहां कोई भारी भरकम शब्द है, mass gainer. जैसे वे प्रोटीन है तो वे प्रोटीन में वो भारी भरकम वाली फील नहीं आती है, mass gainer में वो फील आती है। और mass gainer है भी भारी भरकम, पर यह भारी भरकम लोगों के लिए नहीं है। ये भारी भरकम जो mass gainer है ये दुबलों पतलों के लिए है। इसके अंदर आपको भर के कार्बोहाइड्रेट्स मिलेंगे, मतलब इसमें जो पाउडर आपको मिलेगा, जो mass gainer इसके अंदर आपको मिलेगा, उसमें आपको भर के कार्बोहाइड्रेट्स मिलेंगे। इसके अंदर आपको प्रोटीन मिलेगा, फैट मिलेगा, विटामिन्स, मिनरल, सारी चीजें मिलेंगी। ये आपको कैलोरी सरप्लस पे रखेगा। कैलोरी सरप्लस का मतलब है कि अगर आप दुबले पतले हैं और आप mass gainer ले रहे हैं तो देखिए आपको मोटा तगड़ा होने के लिए जितनी आपकी बॉडी को कैलोरीज की नीड है, जो हमको खाने से मिलती है, कैलोरीज जो मिलती है, उससे ज्यादा कैलोरीज आपको लेनी पड़ेंगी। फॉर एग्जांपल, आपकी बॉडी की कैलोरीज की नीड है 1800, तो आपको 2500, 3000, 3500, मतलब जितनी ज्यादा आप ले सकें तो वो लेनी पड़ेंगी ताकि आपका वजन बढ़ जाए। और mass gainer यही काम करता है। ये एक इजी मील होती है जिसमें भर के कैलोरीज होती हैं, तो ये आपका एक थाली भरा हुआ खाना है जो आप इजीली मतलब कंज्यूम कर लेते हैं, पी लेते हैं दूध में घोल कर, और ये आपको कैलोरीज देता है भर के, जिससे आप कैलोरी सरप्लस पे रह पाते हैं और आपका weight gain हो जाता है। अब mass gainer ke nuksaan क्या हो सकते हैं, सबसे पहले आपको यह समझना है कि अगर आप दुबले पतले हैं तो ही आपको mass gainer लेना है। अगर आपका वेट ठीक है तो आपको mass gainer नहीं लेना।
अगर कोई ऐसा भाई जिसका वेट ठीक है और वो सोच रहा है कि मैं mass gainer ले लूं, तो भैया उसका पेट निकल जाएगा, फैट बढ़ जाएगा बॉडी में, जबरदस्ती का वजन बढ़ जाएगा, जिसको घटाने के लिए फिर उसको एक्सरसाइज करनी पड़ेगी और भैया डाइट पे कंट्रोल करना पड़ेगा। तो इसलिए जिसका वजन ठीक है वो इस वीडियो को या तो ना ही देखें, और देख रहे हैं तो हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, ये mass gainer आपके लिए कतई भी नहीं है। पर जो भाई दुबला पतला है, जिसका वजन नहीं बढ़ता है, जिसको सब चिढ़ाते हैं, जो अपना वजन बढ़ाना चाह रहा है, जो ये चाह रहा है किसी भी तरीके से शरीर में कुछ मांस आ जाए, ये हड्डियों का ढांचा जो शरीर हुआ पड़ा है भर जाए, 40, 45, 50, 52 किलो वजन है, तो भैया उसके लिए mass gainer वरदान है। अगर वो mass gainer लेगा तो उसका इजीली वेट पुट ऑन होगा और साइड इफेक्ट इसके जीरो हैं, जीरो। पर mass gainer लेना कहां से है? Supplements villa से। क्योंकि अक्सर आप क्या करते हैं, 1200 रुपए वाला mass gainer, 1400 रुपए वाला mass gainer ऑनलाइन देख लिया, होली ऑफर, दिवाली ऑफर, और आप फिर मंगा लेते हैं और फिर उसके होते हैं साइड इफेक्ट। देखो भाई, इसमें तो कोई दोहराई नहीं है, ये mass gainer ये तो ओरिजिनल मिलेंगे SUPPLEMENTS VILLA पर, तो SUPPLEMENTS VILLA से अगर आप ओरिजिनल mass gainer लेते हैं तो उसका जीरो नुकसान है, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। पर भैया ये mass gainer जो है ना, अंदर जाने वाली चीज है, मतलब इसको आप खा रहे हो, ये कोई तेल साबुन नहीं है कि शरीर पे लगा लिया और हो गया काम, नहीं, ये अंदर जा रहा है, चाहे वो mass gainer है, चाहे वो प्रोटीन है, चाहे वो कुछ भी चीज है, जो चीज हमारी बॉडी के अंदर जा रही है उसमें हमको बहुत सावधानी बरतनी चाहिए और खाने पीने की चीजों में कभी भी पैसा नहीं देखना चाहिए। तो इसलिए भैया आप ओरिजिनल mass gainer लो और SUPPLEMENTS VILLA से लो और दुबले पतले हो तो ही लो, तो आपको जीरो साइड इफेक्ट होंगे, इसका कोई भी नुकसान नहीं है। और एक और बात ध्यान रखना, mass gainer अगर आप ले रहे हैं तो वो आपको एक आधा दो बार ही लेना है, मतलब पता लगे आप mass gainer खाए जा रहे हो खाए जा रहे हो, क्योंकि एक लिमिट के बाद जब आपका वजन बढ़ जाएगा, फॉर एग्जांपल आपका वजन 50 किलो है, आपने Power mass gainer का बाल्टा लिया जो इंडिया का नंबर 1 mass gainer है, सबसे अच्छे रिजल्ट हैं इसके, लबराडा से भी अच्छे, on serious mass से भी अच्छे, तो आपने Power mass gainer लिया और आपका फॉर एग्जाम्पल 10 किलो वजन बढ़ गया, 50 से 60 हो गया, भैया फिर उसके बाद दोबारा mass gainer लेने की जरूरत नहीं है। इस चीज को हमेशा ध्यान रखेंगे, mass gainer कभी कभार की चीज होती है, बार बार लगातार लेने की चीज ये नहीं है। तो अगर आप इसको एक दो बार ले रहे हैं और वजन बढ़ने के बाद इसको टाटा बाय बाय बोल रहे हैं तो इसका जीरो साइड इफेक्ट है, कोई भी नुकसान इसमें नहीं होता। ये एक प्रोसेस फूड है। प्रोसेस फूड का मतलब होता है जो नेचुरल फूड से प्रोसेस करके बनाया जाता है। जैसे जब आप SUPPLEMENTS वाला आउटलेट विजिट करते हो तो आपको जो है पलवल वाली रबड़ी जो है खिलाई जाती है, आपका welcome किया जाता है, तो भैया वो एक प्रोसेस फूड है। दूध दिया गाय ने या भैंस ने, उस दूध से, उस नेचुरल प्रोडक्ट से हमने प्रोसेस करके रबड़ी बना दी, तो समझ रहे हो, तो वो एक प्रोसेस फूड है। तो जो फूड नेचुरल प्रोडक्ट से प्रोसेस करके बनाए जाते हैं उनका कोई नुकसान नहीं होता है। ऐसे ही ये मास गेनर्स हैं, ये नेचुरल जो फूड हैं उससे प्रोसेस करके ये बनाए गए हैं ताकि आप इजीली इसको कंज्यूम कर सको। जैसे Power mass gainer है, इसके अंदर आपको जो है oats, amaranth, buckwheat, chia, millet, मतलब इस तरीके के जो हेल्दी ग्रेन्स हैं यार, उससे प्रोसेस करके इसमें कार्बोहाइड्रेट्स दिए गए हैं, कॉम्प्लेक्स कार्ब्स हैं। तो भैया इनका कोई नुकसान नहीं होता है, दिमाग में से निकाल दो। और एक और चीज ध्यान रखना, अगर आप दुबले पतले हैं और आपने किसी के सुनने में कह दिया कि भैया mass gainer मत लियो तो बेकार है, ये तो फलाना है कि ढिमकाना है, और आपने वे प्रोटीन खरीदने की सोच ली है, तो मैं लिख कर दे रहा हूं आपके पैसे पानी में जाने वाले हैं, क्योंकि वे प्रोटीन से कभी भी वजन नहीं बढ़ेगा। और वे प्रोटीन महंगे भी आते हैं, 5-5 6-6 7-7 हजार रुपए के आते हैं। ओरिजिनल वे प्रोटीन जो supplements villa पर मिलते हैं, वो 1000-1200 वाले ऑनलाइन वाले नहीं कह रहा मैं, ओरिजिनल वालों की बात कर रहा हूं। तो इसलिए आपने वे प्रोटीन ले लिया तो आपको रिजल्ट नहीं आएंगे। इसलिए स्टार्टिंग में अगर आप दुबले पतले हैं तो mass gainer ही लीजिए और Power mass gainer ही लीजिए, क्योंकि इसके रिजल्ट सबसे अच्छे हैं। तो भैया मैं उम्मीद करता हूं इस छोटी सी वीडियो में मैंने आपको समझा दिया कि mass gainer के कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये वीडियो हर उस बंदे तक शेयर करो जो mass gainer लेने के बारे में सोच रहा है और दुबला पतला है और मोटा तगड़ा होना चाह रहा है। तो mass gainer लो, ओरिजिनल वाले, सस्ते ऑनलाइन घटिया मास गेनर्स मत लो। ओरिजिनल mass gainer supplements वाला मिलेंगे। और कौन सा mass gainer लो? Power mass gainer. 6 kilo का बाल्टा है 5600 का, 3 किलो की पैकिंग है 3500 की। जैसा बजट है ऑर्डर करो। ऑर्डर करना चाहते हो तो कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन के ऊपर है, कॉल करके ऑर्डर बुक कराओ या supplementsvilla.com visit करो, या फिर supplements villa के इतने सारे आउटलेट्स हैं वहां पर आप विजिट करो। और ध्यान रखेंगे कि 13 अक्टूबर रविवार को आउटलेट ओपन होने जा रहा है बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में। तो बुलंदशहर वालों सबको ओपनिंग में आना है, सारे भाइयों को welcome होगा। तो भैया टाटा बाय बाय, अगली बार मिलूंगा किसी नई वीडियो में। तब तक ऑर्डर करो Power mass gainer. और mass gainer को लेकर अब भी कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करो, मैं रिप्लाई करूंगा।